फॉरन में जाके ये चीज देखते हैं ये वो हमें इंडिया में आज गांधीनेगर में देखने को मिल रही है गांधीनागर अपड़ू कैपिटल चे अन्य यह गड़ी आ रेल्वे स्टेशन पहला करता खुब जद्यतन सुविधा साथे थायू छे वातनी अमने बधाने बहुच खूशी चे फर्स टाइम यहां से ट्रैवल कर रहे हैं रेल्वे स्टेशन से बिल्कुल ऐसे लग रहा है जैसे एरपोर्ट में आये हैं दूसरे रेल्वे स्टेशन को देखते हुए मुझे लगा कि काफी मॉडर्ण बिल्ट है बदा प्लेटफोर्म्स एरेल्वे ट्रेक बहुच नेट क्लीन बहुच सारा यहां चे तमें इजीली तमें यहां मुवमेंट करी शक्वा जो लेडिस विधां अच्छी लग रही है जैसे के अलग से लेडिस का बैटना फिडिंग माटे जे बाड़कोंने लईना आवे छे तो त्यां बेसवानी खुब सारी व्यवस्ता चे जब मैं टिकट काउंटर पे गया जब मैं यहां प्लेटफार्म पे आया तो साफसफाई दूसरे स्टेशनों से बहुत अच्छी है तमाई हेल्प डेज पन यहां आवेलेबल चे यहां जिन पन अनो संपर्ग करी शक्वा जो रेलवे पुलिस फसिलिटी और जो बाकी स्टाफ है वो भी काफी अच्छा है रंग चे कलाकृती चे एक खुब जाकरशित ला गये चे बहुत अच्छी चीदे देखने के लिए मिली अच्छी फोटोज मिली यहां पे सुवीदा यहां पे आने जाने के लिए भी अच्छा है बसे की सुवीदा है रेलवे स्टेशन पे रिक्षा है मिल जाती है अईनो पार्किंग खुब सुन्दर चे के क्याई पन आवाजवा मा के बाहर निकडवा मा कोई अगवर्ता नथी पड़ती यहां पे बार से आये यात्रियों के लिए बहुत अच्छी सुवीदा है यह मैंने पहली बार देखा रेलवे स्टेशन के इतना टच में ओटेल ताकि रहने की व्यवस्ता हो जाए ओटल नहीं मुला कर ली थी सारी छे सरस से सगवर पन सरस से पहला हूँ था तो के घंदीनगर थी अमदावाद ट्रेन पकड़वा जाओ पड़ती थी खुब जागवरता पड़ती थी तो दूसरे स्टेशन को देखते हुए जैसे मैं भी जैपूर से आ रहा हूँ और जब मैं एमदाबाद उतरा था तो उसके बाद फर्स टाइम मैं जब यहां आया तो मुझे लगा कि सारू प्लेटफोर्म माड़ी गऊ छे के कैंभी जऊ होई तो सररता थी घंदीनगर मां जाटनू मोट्टू रेलवे स्टेशन डेवलप थाई क्यों छे हम पूरी फैमिली जा रहे हैं यहां से तो हमारे लिए बहुत अच्छा एक्स्पिरियेंस है प्रदान मंतरी तरप थी घंदीनगर ने आपवा मां आई छे लागतू छे नानकडू परियक्टन स्थर हो एउ लागी रहे हैं रुपानी जी सर को बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं थी एसी तरक्षी घंदीनगर केपितल में देखने को मिली हमारे को फॉरें भी जाके यह चीज देखते हैं यह वह हमें इंडिया में आज गंदीनगर में देखने को मिल रही है सीम रुपानी सर्चे में बहुत बहुत ठैंक्स करना चाहूंगा